Hello Everyone, Welcome Again to ML Chemistry Classes और आज के वीडियो लेक्च्टर में हम डिस्कस करेंगे Second Order Kinetics, Second Order Reactions के बारे में और इसके Integrated Rate Law के बारे में अब इस टॉपिक को स्टार्ट करने चे पहले एक चीज़ समझ लेते हैं कि Second Order Reactions होती क्या हैं, ठीक है? देखो, Zero Order और First Order हम पढ़ चुके हैं पहले, ठीक है? Second Order का Meaning, Simply अगर समझा जाए, तो क्या होगा? कि अगर आपने किसी reaction के अंदर reactant जो है, उसका concentration डबल कर दिया तो यहां से आपका जो rate of reaction है, वो 4 गुना हो जाएगा, ठीक है? अगर आपने 3 गुना कर दिया, ठीक है, तो आपका जो reaction का rate है, वो 9 टाइमस बढ़ जाएगा यहनि हर बार क्या हो रहा है? स्क्वाइर से बढ़ता जा रहा है, ठीक है? तो उस चीज को आप बोलोगे Second Order Reaction, ठीक है? और अगर simply rate law के terms में बोला जाए, तो ऐसा reaction, जिसके अंदर जो rate होता है, rate of reaction, ठीक है? वो किसके उपर depend करता है? के इंटू, सपोज आपका reactant A है, ठीक है? उसकी concentration की power 2 के उपर, ठीक है? देखो, rate expression के अंदर, ठीक है? के concentration of reactant का जो भी power होता है, उसी को हम order of reaction बोलते हैं, ठीक है? तो यहां से मेरा जो order of reaction है, ठीक है? यह होगा 2, तो यह हो गई Second Order Reaction की definition, अभी हम इसके लिए discuss करते हैं, कि किस तरीके से हम integrated rate laws के लिए निकालेंगे? तो देखो, सबसे पहले हम क्या करते हैं? अच्छा, Second Order की जो kinetics है, उसको निकालने के दो तरीके हो सकते हैं, ठीक है? जैसे अगर आप 12th लेवल की बात करो, बोर्ड लेवल की, तो बोर्ड लेवल के अंदर Second Order Kinetics बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है? लेकिन जो बच्चे नीड की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो एडवांस और मेंस के प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके पास में Second Order Kinetics जरूर आएगा Second बात, जो BSC के स्टूडेंट्स हैं, जो MSC के स्टूडेंट्स हैं, उनके भी Second Order Kinetics आएगी, लेकिन ये दो तरीके से हो सकती है, देखो हमाई पास दो रियक्शन पॉसिबल हो सकती है, कैसे? में भी हो सकता है, मेरा एक ही रियक्टेंट रहा हो, ठीके? और वो जो रियक्टेंट है, वो कनवर्ट हो रहा हो Product P में, ठीके? एक रियक्शन तो ये भी हो सकती है, क्योंकि देखो, अगर मैंने इसका जो Slow Step था, उससे मैंने अगर Analyze किया और वो Second Order निकला, मतलब इस एक क रियक्टेंट में Second Order है, में भी ये भी तो हो सकता है, कि मेरे पास में दो रियक्टेंट रहे हो, एक रियक्टेंट A रहा हो, एक रियक्टेंट B रहा हो, और दोनों ने कंबाइन करके Product P बनाया हो, तो उस case में क्या होगा? अगर मैं बोलू कि इस इस पर्टिकुलर रियक्टेंट हो, और एक हो सकता है, कि आपके पास रियक्टेंट सिंगल हो, एक ही रियक्टेंट हो, तो हम दोनों के इस डिसकस करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम लेके चलेंगे कि केवल एक ही रियक्टेंट हो हमारे पास में, तो देखो, अज्यूम करो, यहां पर एक था मेरा A ठीक है इसने क्या क्या प्रोड़क्त में कन्वर्जन किया प्रोड़क्त बनाया मेरा P अभी इनिशली बात करते हैं ठीक है तो इनिशली क्या था इनिशली जब हमारा टाइम जीरो था ठीक है वन T is equal to zero तो suppose करो मैंने इसका concentration मान लिया A naught ठीक है जीरो तइनिशली के उपर इसका concentration है वह रहा होगा A naught now per liter अच्छा उस time पर तो product नहीं बना तो product तो ent car Thanøre measurement 0 होगया ठीक है अभी मिद of the reaction में or ki किसी time t के उपर, t is equal to t seconds, इसके उपर मैंने मान लिया कि इसमें से कुछ निकल गया होगा, तो a 0 में से मैंने मान लिया कि कुछ x amount of reactant है, वो convert हो गया किसके अंदर product के अंदर, तो देखो, 1 mol से 1 mol बनता है, तो x mol अगर यहां से काम में आएगा, तो यहां भी x mol बनने वाला है तो यहां पर भी आपको क्या मिलेगा, x mol per liter, ठीक है, यह बन गया, अच्छा मैं इसको a 0 minus x से भी denote कर सकती हूँ, और आप चाहो तो ना इसको concentration at time t, यहनी a t से भी denote कर सकती हो, यह totally आपका choice है कि question में किस सरीके से दिया हो, maybe आपको product का concentration दिया हो, तब आप क्या करोगे, initial concentration म माइनस कर दो, और में भी आपको t timing के ऊपर बचा कुछा concentration दे दिया, तो फिर आपको product के concentration की need नहीं है, तो आपको दोनों के लिए prepare रहना चाहिए, ठीक है, तो यह मैंने दो conditions यहां पर माल ली, अब भी हम क्या करते हैं, इसका rate of reaction लिखते हैं, दो terms में, कैसे, देखो, एक लिखते हैं हम differential law के form में, ठीक है, rate in the form of differential law, इसके form में कैसे लिखा जाएगा देखो, दू तरीके से लिख सकते हैं, एक तो हमारी reactant का concentration time के साथ क्या से काम हो रहा है वो, यह हमारा product का concentration time के साथ क्या से बढ़ रहा है वो, दू तरीके हैं, तो मैं Reactant के form में लिखते हूं, तो क्या हो रहा है ना मेरा जो reactant है A, ठीके, time के साथ में क्या हो रहा है, उसका concentration decrease कर रहा है, decrease करने का मतलब negative sign आएगा यहां पर, ठीके, तो D, change in concentration of reactant A, divided by dt, ठीके, यह तो हो गया अपना differential rate law के form में, इसको मैंने दे दिया equation number 1, अच्छा, आगे क्या करते हैं, हम इसको rate expression के terms में भी लिख देते हैं, ठीके, तो एक तो हो गया यह, दूसरा क्या करते हैं, इसको लिखते है rate expression के term में, so in the terms of rate expression, ठीके, rate expression के terms में, देखो rate expression के terms में क्या होगा, second order kinetics है ना, जो मैंने उपर भी बताया था भी, तो यहां से rate के निकलेगा, rate is equal to k, which is rate expression into concentration of reactant का power 2, ठीके तो यह, यह भी मेरा rate of reaction है, यह भी मेरा rate of reaction है, तो दोनों rate of reaction होगी, तो दोनों को मैं equal कर दूँ, मैं इसको देती हूँ, equation number 2, तो दोनों को अगर equal कर दिया जाए, तो यहां से मुझे क्या मिलेगा, कि minus of change in concentration of reactant with time, which is equal to k a raised to the power 2, ठीके, अब क्या करते हैं, बिल्कुल easy है आगे तो mathematics का रो ले, dt को shift करो इदर, a square को shift करो नीचे, तो यहां से आपको मिलेगा, minus dA, ठीके, divided by a square is equal to, यह a का square है, ठीके, is equal to k dt, एक काम करते हैं, minus को इदर shift करते हैं, तो यहां से हमको मिलेगा, dA, ठीके, एक काम करते हूँ, मैं इसको ना, v1 upon a square लिग देती हूँ, is equal to minus k dt, fine, अभी कर दो इसका integration, ठीके, integrating both sides, अच्छा, यहां पर हमें काम करते हैं, हम limit लगा के करते हैं, definite integration, तो मेरा जो reactant है, ठीके, इतर देखना एक बार, यहां पर यह जो concentration है, ठीके, यह कब है, जब time 0 था, तो इसको मैं a0 से भी denote कर सकती हूँ, a0, ठीके, और यहां इसको हम capital A, T से भी denote कर सकते हैं, इसको हम capital A, T से भी denote कर सकते हैं, यह आपका choice है, आप A, T से, small A, T से denote करो, या capital A, T से denote करो, दोनों में से कोई wrong नहीं है, ठीके, तो मैंने zero timing पे तो concentration लिया है A0, और T timing पे मैंने concentration लिया है A, T, इसको put करेंगे, यानि हमाई limit लगेगी A0 से A, T, concentration के लिए, और time की limit लगेगी 0 से T सेंट तक, तो यहाँ पे जम मैं इसका integration करूंगी, तो यहाँ पे limit आएगी, from A0 to A, T, और यहाँ पे limit के आएगा आपका, from T is equal to 0 से, T is equal to T सेंट पे, ठीके, अभी यह देखो, यह 1 upon X स्कोएर हो गया, यहाँ देखो एक बार, अगर आपको suppose करो, ऐसा कुछ दिया हो, X, ठीके, DX, इसका integration करना हो, तो इसका general formula क्या होता है, X, N plus 1, divided by N plus 1, ठीके, यहाँ पे N क्या होगा, कि X के उपर जो power है, वो N हो जाएगा, तो यहाँ पर अगर देखो आप, इसको X की जगर A मानो, तो यह जो 2 है, अगर उपर गया, तो माइनस का 2 रहेगा, ठीके, तो इसका integration क्या हैगा, A, देखो उपर जाके हुआ, माइनस का 2, इस formula से क्या हैगा, यहाँ पर, प्लस का 1, divided by, माइनस का 2, ठीके, प्लस का 1, और इसका limit कहां से कहां तक लगेगा, A0 से 80, ठीके, एक तो मुझे मिला यह, अच्छा, इसके equal में, के तो constant है, माइनस को भी बाहर ले आते हैं, तो यहाँ से हमें मिलेगा, माइनस के, ठीके, और यहाँ पर मैंने definite integration किया, यानि constant नहीं आएगा, तो T, ठीके, और इसका limit लगेगा, 0 second से T second सब, ठीके, तो अगर आप इसको आगे solve करते हो, तो यहाँ से आपको मिलेगा, का power minus 1, जिसका limit लग रहा है, a0 से 80, is equal to minus k, ठीके, अपर limit minus lower limit, ठीके, तो यहाँ से हमाई पास क्या बचेगा, kt, ठीके, minus minus plus kt into 0, ठीके, तो यह term 0, तो केवल यहाँ पर minus kt बचने वाला है, अच्छा, यह जो minus का 1 है, ठीके, इसको plus का 1 करने के लिए, इसको नीचे की त ठीके, ठीके, तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, देखो, minus से minus cancel हो जाएगा, ठीके, तो यहाँ से मुझे मुझे मिलेगा, 1 upon a, इसका limit लग रहा है, a0 से 80, which is equal to, minus तो चला गया, यह term 0 हो गया, तो यहाँ से रहा kt, ठीके, अपर limit minus lower limit, तो यहाँ से हमको आगे मिलेगा, minus lower limit क्या है, a0, which is equal to kt, so this is the integrated rate law for second order reaction, ठीके, अचा, यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करो, 0 order reaction और first order reaction इससे पहले हमने discuss किया था, 0 के लिए आपको फार्मुला क्या मिला था, 0 order के लिए, यह था ना फार्मुला, a0 minus at is equal to kt, ठीके, और first order के लिए क्या फार्मुला था first order के लिए ऐसा था, t log base 10, a0 minus log base 10, at which is equal to kt divided by 2.303, ठीके, तो यहाँ पर आपने एक तो 0 order में notice किया और एक first order में notice किया हो, कि यहाँ दोनों ही जगह उपर, सबसे पहले जो t is equal to 0 timing था, उस पर कितना concentration है वो आ रहा है, ठीके, अब अगर आप यहाँ पर देखो, यहाँ प ठीके, उस timing के उपर आपका concentration कितना बच गया था, और यह सही भी है, reason देखो, t timing पे concentration कुछ कम रहेगा, तो यह term बढ़ा आएगा, a0 initially तो concentration जादा था, तो यह term छोटा आएगा, तो overall जो हमारा term होगा, वो positive में आएगा, ठीके, तो यह जो है आपकी reaction बन लिए किसके लिए second order kinetics के लिए, अभी इसका graph भी draw कर लेते हैं, तो देखो graph draw करना चाहती हूँ, मैं किसके बीच में, 1 upon 80, ठीके, versus time के बीच में, तो एक काम करते हैं, इस इस 1 upon a0 पो इधर shift करते हैं, तो यह positive हो जाएगा, तो यहाँ से मुझे मिलेगा, 1 upon 80 is equal to kt plus 1 upon a0, ठीके, चलो इसको compare करते हैं, linear line equation से, ठीके, तो straight line equation से, अगर आप इसको compare करो, तो यहाँ से हमको मिलेगा, y is equal to mx plus c, if you notice, your slope is positive, ठीके, तो straight line तो आएगी यहाँ पर, ठीके, अच्छा, x अगर 0 हो, तब भी y का value c से कुछ ना कुछ आने वाला है, तो हमारा जो curve है, वो origin से start नहीं होने वाला ठीके, तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, देखो, curve आएगा कुछ ऐसा, यह origin, ठीके, y axis पर मानागी ती हूँ, 1 divided by 80, ठीके, और x axis पर हम मान रहे हैं, timing, in seconds, अच्छा, यह concentration mole per liter में, ठीके, तो y versus, ठीके, x, x के पर यह T है मेरा, तो जब x 0 था, तब y का concentration किसकी equal होगा, 1 upon y or 0 के, यानि, suppose यह कोई अपना value रहा होगा, यहाँ पर, यह intercept, ठीके, 1 upon a 0, तो curve यहाँ से start होगा, और यह इस तरीके से आपको मिलेगा, straight line curve, ठीके, अच्छा, one more thing, अगर यहाँ से slope निकालना हो, ठीके, तो मेरा slope जो होगा, यानि 10 theta, वो क्या हैगा, positive, k के equal, आपने first order और 0 order के अंदर notice किया होगा, हमारा जो curve होता था, उसका slope negative होता, तो हर बार straight line equation तो मिल रहा था, हमको, ठीके, लेकिन curve हमारा नीची की तरफ जा रहा था, यहाँ पर अपना जो slope है, वो positive वैसलिए curve उपर की तरफ जा रहा है, ठीके, तो यह बन गया आपका second order kinetics के लिए graph, ठी वैसे वैसे क्या होगा, 1 upon 80 का जो value है, ठीके, वो भी बढ़ता जाएगा, ठीके, तो I hope आपको यह चीज clear होगी होगी, ठीके, अभी इसके अंदर ना हम